हाय फ्रेंड, आप कैसे हैं? फ्रेंड, आज के video में श्वसन तंत्र में Mucus Allergic खांसी की best vital herbal Ayurvedic medicine Jufex syrup के विषय पर डिस्कशन करने वाले हैं। इस syrup को कौन सी कंपनी बनाती है, इस syrup में कौन से कंटेंट्स मिले हुए होते हैं, इस syrup के क्या उपयोग होते हैं, इस syrup के क्या डोज होते हैं आदि विषयों पर आज की video में डिस्कशन करने वाले हैं। फ्रेंड, यदि आप मेरे चैनल पर नए व्यूअर हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें आने वाली knowledge की video देखने के लिए। इस Jufex syrup को कंपनी सौ एम एल की syrup में बनाती है। इस syrup का मूल्य नाइनटीन रुपये होता है, नब्बे रुपये होता है। इस syrup को कौन सी कंपनी बनाती है? इस syrup को Aimil pharmaceuticals India limited company बनाती है, जो कि स्टैंडर्ड कंपनी होती है। इस syrup का डॉक्टर की सलाह पर उपयोग किया जाता है। इस Jufex syrup में निम्न कंटेंट्स मिले हुए होते हैं। Bhrangi contains है, vasa patra contains है, somlata contains है, kantkari contains है, lasora contains है, anjeer contains है, हंसराज contains है, बहेड़ा contains है, gul banfsa contains है, kaiphal contains है, बी पावर में navsar sudh contains है, appamargshar contains है, pudina satva contains है, kapoor contains है, kakdsingi contains है, jufa contains है, khubbaji contains है, khatmi contains है। फ्रेंड, इस प्रकार के कंटेंट्स से मिलकर बनी ये खांसी की best syrup होती है। इस syrup का क्या उपयोग होता है? इस Jufex syrup को डॉक्टर कौन सी बीमारियों के लिए उपयोग में लाते हैं? खांसी के लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है। यदि सूखी खांसी आ रही तो उसके treatment के लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है। बलगम वाली खांसी के लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है। श्वसन तंत्र संबंधित विकार जैसे खांसी के कारण सांस लेने में परेशानी होती है, इस प्रकार के लक्षण आते हैं तो उसके लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है। श्वसन तंत्र में बलगम को पतला करने के लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है, जिससे श्वसन तंत्र की परेशानी दूर हो जाती है। जीवाणु संक्रमण वाली खांसी के लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है। एलर्जिक वाली खांसी के लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है। कुछ Infection वाली खांसी होती है जिसमें Infection रहता है, बैक्टीरिया रहता है, उस खांसी को कंट्रोल करने के लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है। श्वसनी शोथ अर्थात श्वसन मार्ग में सूजन और दर्द का होना, इस प्रकार के लक्षण आते हैं तो उसके treatment के लिए इस खांसी का, इस syrup का उपयोग किया जाता है।
गले में खराश रहती है तो उसके लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है। गले के खराश के treatment के लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है। गले में सूजन रहती है तो उसको कंट्रोल करने के लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है। भोजन निगलने में परेशानी होती है, उस समय गले में सूजन रहती है तो इस syrup का उपयोग किया जाता है। दम श्वास वाली खांसी के लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है। फ्रेंड, ये Non sedative syrup होती है। ये syrup highest Quality की हर्ब से बनी syrup होती है। ये optimally balanced syrup होती है। ये इस syrup में एंटी एसेंशियल ऑयल रहता है जो पाचन तंत्र के लिए एक सहायक होता है। ये medicine phyto formula enriched with vital herbal syrup होती है। ये medicine खांसी को ठीक करती है और गले के Infection को भी ठीक करती है। काली खांसी के लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है। फेफड़ों के Infection के लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है। मौसम परिवर्तन के कारण होने वाली खांसी के लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है। सर्दी खांसी बुखार के लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है। रोग प्रतिरोधक शक्ति को बढ़ाने के लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है। यदि बीड़ी सिगरेट के कारण होने वाली खांसी है, उस खाती खांसी की तकलीफ को दूर करने के लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है। अर्थात बीड़ी सिगरेट की खांसी में होने वाली परेशानी से को दूर करने के लिए इस syrup का उपयोग किया जाता है। फ्रेंड, इस प्रकार के इस syrup के best उपयोग होते हैं। इस syrup को किस प्रकार उपयोग में लाया जाता है या इस syrup के क्या डोज होते हैं? इस syrup को अपने डॉक्टर की सलाह पर पाँच एम एल से लेकर दस एम एल तक दिन में दो बार तक उपयोग कर सकते हैं। इस प्रकार इस syrup के डोज होते हैं। इस syrup के side effect में इस syrup का कोई side effect नहीं होता। कहने का मतलब इस syrup Ayurvedic medicine होता है, इस syrup का कोई side effect नहीं होता। इस syrup के कुछ इंटरेक्शन हैं। कुछ अन्य दवाओं के साथ इस syrup का उपयोग करने से रिएक्शन होता है, उपयोग नहीं करना चाहिए। ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन medicine के साथ Jufex syrup का उपयोग ना करें, इंटरेक्ट करती है। इथिल एल्कोहल के साथ Jufex syrup का उपयोग ना करें, इंटरेक्ट करती है। मेकलान medicine के साथ Jufex syrup का उपयोग ना करें, इंटरेक्ट करती है। इस प्रकार के इंटरेक्शन हो सकते हैं। इस syrup की कुछ सावधानी है।
इस syrup से यदि आपको एलर्जी है तो इस syrup का उपयोग ना करें। गर्भवती महिला को इस syrup का उपयोग ना कराएं। इस प्रकार की कुछ सावधानी होती है। फ्रेंड, यदि इस दौरान आपके कोई कमेंट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अवश्य लिखें। आज की video को यहीं समाप्त करते हैं। जय हिंद।